Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मैं अशोक कुमार साहू करियर कोच और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा YouTube channel Lavanya global career planner YouTube पर। और आज का जो ट्रेंडिंग टॉपिक है दोस्तों वो है लग्जमबर्ग को लेकर के। कई मेरा व्यूअर का क्वेश्चंस आ रहा है कि क्या सच में लग्जमबर्ग में जॉब है, क्या हमें लग्जमबर्ग का वीज़ा मिल पाएगा, अगर वीज़ा मिल गया तो वहाँ पर सैलरी क्या होता है, क्या सचमुच वहाँ पर चार से पाँच लाख या तीन से चार लाख या दो से तीन लाख का सैलरी मिलता है। अगर ये सही है तो आप बताइए कि प्रोसेस कैसा होता है, कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या क्या जॉब्स का ज़्यादा डिमांड रहता है। अगर हम प्लान करें लग्जमबर्ग जाने के लिए तो कितना पैसा खर्च हो सकता है, कितना दिन का समय लग सकता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ सकता है, ये सब डाउट को आज मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर दूंगा ताकि आपको आसानी हो जाए। अगर आप भी प्लान कर रहे हो लग्जमबर्ग जाने के लिए तो आप भी अप्लाई कर सकें। तो ज़्यादा वक्त जाए ना करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारे वीडियो। सबसे पहले जानते हैं क्या सच में लग्जमबर्ग में बहुत सारे जॉब्स हैं? तो बिल्कुल है दोस्तों, बहुत सारे जॉब्स अभी अवेलेबल हैं, लेकिन वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास स्किल्स है, यानी कि स्किल्स जॉब वाले ही लग्जमबर्ग में जो अप्लाई कर सकते हैं और तभी उनको ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी मिल सकता है। अगर आपके पास स्किल्स नहीं है, आपके पास सेमी स्किल्स है या अनस्किल्ड हैं आप, तब भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सैलरी ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। सैलरी जो है दोस्तों सत्रह सौ यूरो से लेकर के बाईस सौ तेईस सौ यूरो ही होता है। तो मैं आपको क्लियर कर दिया, अगर आप स्किल्ड हैं या अनस्किल्ड हैं या सेमी स्किल्ड हैं तो कौन कौन इस जॉब में अप्लाई कर सकता है और कितना कितना सैलरी मिल सकता है। बात करें प्रोसेस कितना दिन का समय लगता है, तो प्रोसेस की बात करें तो लगभग सात से आठ महीना, समटाइम बारह महीना भी लग सकता है। यहाँ का जो प्रोसेस है दोस्तों वो लंबा समय लगता है, इसलिए अगर आपके पास पेशेंस है तभी आप लग्जमबर्ग के लिए जो अप्लाई करें। बता दूं कौन कौन जॉब अप्लाई कर सकता है। बात करें स्किल जॉब्स का, कौन कौन स्किल जॉब में आता है, जैसे कि डॉक्टर्स है, फार्मासिस्ट है, नर्सेस है, इंजीनियर्स हैं। इंजीनियर में तमाम डिफरेंट इंजीनियर्स आ जाते हैं दोस्तों। तो अगर आपने इंजीनियरिंग का पढ़ाई किया है, वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप एज ए इंजीनियर, चाहे आप सिविल हो, मैकेनिकल हो, सॉफ्टवेयर हो, हार्डवेयर हो, कोई भी इंजीनियर का काम करते हैं तो आप इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए आपने डॉक्टरी किया है, एम बी बी एस किया है या फिर आपने पी जी कर रखा है, तब भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर्स का बहुत ज़्यादा डिमांड रहता है। इसके अलावा अगर आप I T में काम करते हैं, जैसे I T software engineer हो गया, अगर आप बी ए काम करते हैं, बिजनेस एनालिस्ट, वो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सिक्योरिटी में काम करते हैं, बैंकिंग सिक्योरिटी में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारे जो जॉब्स हैं दोस्तों ये हाई स्किल्ड में आता है।
अगर आपके पास सेमी स्किल्ड है, जैसे आप शेफ्स हैं, प्लम्बर हैं, इलेक्ट्रिशियन हैं, मेसन हैं, टाइल्स मेसन हैं, तो इस तरह का जो काम होता है ये सेमी स्किल्ड में आता है। अगर आप अनस्किल्ड हैं, जैसे लेबर जॉब हो गया, जैसे आप वेयर हाउस में काम करते हो, जैसे आप फूड डिलीवरी काम करते हो, जैसे आप ड्राइविंग का काम करते हो, ये सारा जॉब जो दोस्तों जनरल वर्क में आता है, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। रही बात खर्चा कितना होता है, तो खर्चा की बात करें तो लगभग चार से लेकर के सात लाख रुपए तक खर्चा होता है अगर आप किसी एजेंसी के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, सिर्फ आपने बना लिया सीवी एंड कवर लेटर, लेकिन हाँ किसी यूट्यूबर से नहीं बनाना है, खुद से बना लेना है, ठीक है, क्योंकि यूट्यूबर सिर्फ एक बार बना के देगा आपको, लेकिन अगर खुद से बनाएंगे तो आपको प्रैक्टिस भी होगा और हर एक जॉब्स के लिए आप अपना सीवी को एडिट कर पाएंगे। हो सके तो आप इसका जो पैकेज आता है, ठीक है, ऑनलाइन में आपको मिल जाएगा, how to make Europass C V and cover letter, check कर लीजिए। और जो पैकेज है बहुत मिनिमम पैकेज होता है, खरीद लीजिए, ताकि आप एक साल में जब भी चाहें आप अपना सीवी को एडिट कर सकते हैं, ठीक है। सीवी कवर लेटर अप्लाई करने के बाद आप खुद से अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको फ्री में जॉब चाहिए। हालांकि फ्री में जॉब लेना इतना आसान नहीं होता, इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत है दोस्तों और बहुत ज़्यादा फॉलोअप्स की ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि आपको हर एक दिन कई सारा ईमेल्स आएंगे जो जहाँ जहाँ अप्लाई किए रहेंगे, वो सारे ईमेल को पढ़ना है, रिप्लाई करना है, तभी जाके आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट होगा। शॉर्टलिस्ट होने के बाद इंटरव्यूज़ होगा, इंटरव्यू होने के बाद जब पूरा प्रोसेस करेंगे तो वो फ्री में होता है, क्योंकि आपका एम्प्लॉयर आपका प्रोफाइल को स्पॉन्सर करेगा, यानी कि पूरा खर्चा वो देंगे, तभी जाके फ्री होता है, ठीक है। और इसी तरह से आपको फ्री में जॉब मिलता है। लेकिन अगर आप किसी एजेंसी के थ्रू अप्लाई करेंगे तो आपको भैया लाखों रुपया खर्चा करना पड़ेगा। बता दें प्रोसेस कितना दिन का समय लगता है, कई लोगों का क्वेश्चन था ये, ठीक है। तो इसका जो प्रोसेस है दोस्तों लगभग सात से आठ, दस, बारह, चौदह महीने भी लग सकता है। एज का बहुत ज़्यादा क्राइटेरिया होता है। अगर आपका उम्र इक्कीस साल से चालीस साल के बीच है तभी अप्लाई करें, नहीं तो आपको जॉब मिलना मुश्किल है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो पचास साल तक का प्रोफाइल को एक्सेप्ट करते हैं, बशर्ते आपका प्रोफाइल मैचिंग होना चाहिए, जो भी रिक्वायरमेंट है, जो भी वैकेंसीज है। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको पीसी से अप्लाई कर लेना है। आपका पासपोर्ट का वैलिडिटी मिनिमम दो साल का होना चाहिए, यूरोपास सीवी और कवर लेटर होना चाहिए आपके पास। इसके अलावा आपका एजुकेशन सर्टिफिकेट्स ऑथेंटिक होना चाहिए, फेक एजुकेशन सर्टिफिकेट्स नहीं होना चाहिए, इसको अवॉइड कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा चेकिंग होता है, वो भी बैकएंड से होता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। एक्सपीरियंस लेटर, एक्सपीरियंस लेटर भी प्लीज़ फेक मत डालिएगा, जो ओरिजिनल या ऑथेंटिक एक्सपीरियंस लेटर है या एक्सपीरियंस है वही डालिए, अन्यथा इसका भी वैकेंट चेक होता है, फिर आपका रिजेक्शन आ जाएगा।
ये सब होने के बाद ही आप जॉब अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ एक passport size photograph with white background, photo को धुलाना नहीं है मेरा दोस्त, फोटो आप स्टूडियो में ले लेना है और जे पी जी में आप सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद इसको आप एम्प्लॉयर को भेज सकते हैं और वही फोटो जब आप वी एफ एस ग्लोबल जाते हैं या एम्बेसी जाते हैं सबमिशंस के लिए, आपका डॉक्यूमेंट जब सबमिट कर सबमिशन करते हैं वीज़ा एप्लीकेशंस के दौरान, उस समय आप इसी फोटो को ही डालें, दूसरा फोटो बिल्कुल ना डालें। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो फोटो आप एम्प्लॉयर को देते हैं ड्यूरिंग your interviews, वही फोटो को आपको रखना है और जब आप वी एफ एस ग्लोबल जाते हैं या फिर आप एम्बेसी जाते हैं उस दौरान इसी फोटो को आपका जो वीज़ा एप्लीकेशन उसमें स्टिक करें, अदरवाइज प्रॉब्लम होता है, ठीक है, क्योंकि चेहरा थोड़ा बदल जाता है ना, किसी का बियर्ड आ जाता है, किसी क्या किसी क्या, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको। तो दोस्तों ये था डिटेल्स अगर आप लग्जमबर्ग जाना चाहते हैं। आशा करता हूं अगर आप भी एक जॉब एस्पिरेंट हैं और लग्जमबर्ग जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हुआ होगा। अगर आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको भी मिल सके जो आपका करियर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सके। So thank you so much for watching till end of this video. मैं अशोक कुमार साहू आपसे विदा लेता हूं, मिलते हैं इसी तरह का एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दे इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।